नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल filmyvani two point zero पर, जहां पर हम gadar two को लेकर एक कैंपेन चलाने जा रहे हैं और ये आज उसका पहला वीडियो है। gadar two के रिलीज में छह महीने का समय बचा है और हम फिल्म के रिलीज होने तक आपको फिल्म से जुड़ी हर छोटी से छोटी जानकारी अपने वीडियोस के माध्यम से प्रोवाइड करते रहेंगे और वो भी बिना किसी स्पॉइलर के। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो के साथ बने रहें। gadar two ये एक फिल्म नहीं बल्कि करोड़ों हिंदुस्तानियों का इमोशन है और इसका नाम आते ही हमारे जहन में देशभक्ति की भावना आ ही जाती है और मानो जैसे गूज़बम्प की एक लहर सी दौड़ जाती है। साल दो हज़ार एक में रिलीज हुई ये इंडियन सिनेमा की एक ऐतिहासिक फिल्म है और फिल्म का एक एक सीन आज भी हमारे जहन में जिंदा है। बात करें फिल्म के किरदारों की या सनी पाजी के भारी भरकम डायलॉग्स की, ये आज भी अपनी चमक वैसे ही बरकरार रखे हुए हैं। तारा सिंह, सकीना, जीते और अशरफ अली से लेकर दरमियान तक आज भी हमारे जहन में जिंदा है। तारा सिंह, सकीना, जीते और अशरफ अली से लेकर दरमियान तक आज भी लोगों के चहेते बने हुए हैं। आपको बता दूं, महज उन्नीस करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने टोटल एक सौ तैंतीस करोड़ की कमाई करी थी और वो भी आज से दो दशक पहले। इसी के साथ इस फिल्म ने हम आपके हैं कौन का रिकॉर्ड तोड़ दिया था और ये फिल्म अपने समय तक की हाईएस्ट ग्रॉसर इंडियन फिल्म बन गई थी। दोस्तों इस फिल्म को पाँच पॉइंट छह करोड़ के हाईएस्ट फुटफॉल मिले थे। ये कमाई उस समय की है जब फिल्म का अमूमन टिकट प्राइस पंद्रह से बीस रुपए हुआ करता था और आज अमूमन फिल्म की टिकट प्राइस दो सौ से तीन सौ रुपए के करीब ही होती है। इसलिए अगर इन्फ्लेशन को ध्यान में रखकर बात करें तो ये फिल्म आज के तारीख में दो हज़ार करोड़ प्लस की कमाई करती है। इस लिहाज से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि गदर की सक्सेस किस लेवल की थी। फिलहाल पिछले कई सालों से फिल्म के सीक्वल पर काम चल रहा था, जिसका टाइटल गदर टू the कथा कंटिन्यू रखा गया है। इसी छब्बीस जनवरी को फिल्म का फर्स्ट लुक भी रिलीज किया गया, जहां पर सनी पाजी हाथ में हथौड़ा लिए काफी खतरनाक नजर आ रहे हैं। गदर टू इंडियन सिनेमा का मोस्ट प्रेस्टिजियस प्रोजेक्ट है और एक ऐतिहासिक फिल्म का सीक्वल हमेशा से बहुत ही रिस्की माना जाता रहा है। इंडियन बॉक्स ऑफिस का इतिहास भी बताता है कि सीक्वल फिल्में अपने पहले पार्ट की बनी एक्सपेक्टेशन को पूरा नहीं कर पाती। सफल सीक्वल पर अगर नजर डालें तो बाहुबली टू, के जी एफ टू और दृश्यम टू इसके अच्छे एग्जाम्पल हैं जो अपने पहले पार्ट की बनी लेगेसी को बखूबी आगे बढ़ाते हैं। हालांकि ये सक्सेस रेट अब तक बनाई गई सीक्वल फिल्मों का एक परसेंट भी हिस्सा नहीं है। अमूमन फिल्म के सीक्वल से दर्शकों को एक बड़ी एक्सपेक्टेशन बन जाती है और अगर फिल्म उस एक्सपेक्टेशन को मैच नहीं कर पाती तो ऑडियंस पूरी तरह से नकार देती है। इसलिए मैक्सिमम सीक्वल फिल्मों का बॉक्स ऑफिस पर बुरा ही हसर होता है। एक सफल फिल्म का सीक्वल बनाते समय मेकर्स पर सबसे ज्यादा यही प्रेशर होता है कि क्या वे पहले पार्ट की लेगेसी को मेंटेन कर पाएंगे या नहीं। गदर टू के लिए भी ये सबसे बड़ा सवाल है कि क्या ये फिल्म अपने इतिहास को दोबारा दोहराएगी। गदर टू को लेकर जहां एक तरफ पूरा इंडिया एक्साइटेड है, वहीं इस पर गदर वन की ऐतिहासिक सफलता भी दांव पर लगी हुई है। हालांकि फिल्म के मेकर्स का कहना है कि उन्होंने बहुत सोच समझ के ही इस डिसीजन को लिया है, अदरवाइज वे गदर वन की कहानी को बिल्कुल भी टच नहीं करते। मेकर्स को जब लगा कि हाँ वे वाकई इस फिल्म के साथ न्याय कर पाएंगे, तभी उन्होंने इस सब्जेक्ट को उठाया है। बताया जा रहा है कि फिल्म की कहानी पर पिछले बीस सालों से काम हो रहा था। राइटर शक्तिमान तलवार गदर वन की रिलीज के बाद से ही इसके पॉसिबल सीक्वल पर काम करते हुए आए हैं। इस बीच इन्होंने कई आइडिया फिल्म के डायरेक्टर और लीड हीरो को सजेस्ट किए, मगर बात नहीं बन पा रही थी। फाइनली एक कहानी पर राइटर शक्तिमान तलवार Director Anil Sharma, actor Sunny Deol और जी टेलीफिल्म ने एक साथ हामी भरी, तब जाकर इस फिल्म पर काम शुरू हुआ है। आपको बता दूं, जी एंटरप्राइजेस वालों की पहली फिल्म थी गदर एक प्रेम कथा, जिसने साल दो हज़ार एक में इनको काफी मोटा प्रॉफिट कमाकर दिया था। अब अगेन जी वालों ने सौ करोड़ का बजट इस फिल्म के लिए सैंक्शन किया है। ये जी के साथ साथ डायरेक्टर अनिल शर्मा और सनी देओल के लिए भी सबसे महंगी फिल्म है। दोस्तों, फिल्म को डायरेक्टर अनिल शर्मा ही डायरेक्ट करेंगे। अक्सर कई लोगों के जहन में ये सवाल होता है कि पुराने डायरेक्टर का स्टाइल भी पुराना होता है और वे खुद को नए जमाने के हिसाब से बदल नहीं पाते। क्या अनिल शर्मा इस फिल्म के साथ जस्टिस कर पाएंगे या नहीं, ये भी इस फिल्म के साथ सवाल जुड़ा हुआ है। मगर पर्सनली मुझे ऐसा लगता है कि अनिल शर्मा इस फिल्म के लिए अपना दो सौ परसेंट देंगे, क्योंकि गदर उनके करियर की सबसे बड़ी फिल्म है। ये फिल्म के हर शख्स के लिए एक प्रेस्टिजियस प्रोजेक्ट है, इसलिए कोई भी इवेंट डायरेक्टर अनिल शर्मा भी किसी भी तरह की कसर नहीं छोड़ेंगे। यहाँ पर शर्मा जी और सनी देओल के करियर की पूरी प्रेस्टीज दांव पर लगी हुई है। बात करें फिल्म के राइटर की, तो गदर एक प्रेम कथा शक्तिमान तलवार की कलम से लिखी गई एक फिल्म है। इसके सीक्वल पर शक्तिमान तलवार ने दशकों का समय लगाया है, इसलिए उन पर भरोसा तो कर ही सकते हैं। और जिस तरह से फिल्म की कहानी की लीक्स निकल कर आई है, उस लिहाज से तो ये कहानी जानदार ही लग रही है। आपको बता दूं, गदर वन का एक एक डायलॉग भी आइकॉनिक था, जिसे लोग आज तक भी भूल नहीं पाए हैं। हमारा हिंदुस्तान जिंदाबाद था और जिंदाबाद रहेगा। अगर मैं अपनी बीवी बच्चों के लिए सर झुका सकता हूं तो काट भी सकता हूं, और क्या एक कागज पर अगर मोहर नहीं लगेगी तो क्या तारा पाकिस्तान नहीं जाएगा। ऐसे दर्जनों डायलॉग को शक्तिमान तलवार ने लिखा था और गदर टू के डायलॉग्स भी ऐसे ही तगड़े होने वाले हैं और एक एक डायलॉग पर ऑडियंस की सीटियां तालियां बजेंगी। गदर वन की लेगेसी और सनी देओल के पर्सोना को ध्यान में रखते हुए इस फिल्म के डायलॉग पर भी काफी बारीकी से काम हो रहा है और यहाँ पर तीन से चार डायलॉग राइटर अकेले इस फिल्म पर काम कर रहे हैं, जिसमें से एक शक्तिमान तलवार भी है। इसके बाद गदर वन का सबसे हाईलाइट था फिल्म का म्यूजिक, जिसे legendary music composer Uttam Singh ने दिया था। फिल्म का एक एक गाना आज भी एवरग्रीन है। मैं निकला गड्डी लेके, उड़ जा काले कौवा, हम जुदा हो गए और मुसाफिर जाने वाले। फिल्म का म्यूजिक एल्बम चार्टबस्टर था और गदर वन की आइकॉनिक ट्यून हे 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 हे, इसको सुनते ही हमारी पुरानी यादें ताजा हो जाती हैं। चूंकि उत्तम सिंह अब फिल्मों में एक्टिव नहीं हैं, इसलिए उनकी जगह पर म्यूजिक कंपोजर के तौर पर मिथुन को कास्ट किया गया है। मिथुन सोलफुल और अपना ओरिजिनल म्यूजिक देने के लिए जाने जाते हैं। इनके पास्ट में सारे ही गाने चार्टबस्टर रहे थे, इसलिए डेफिनेटली गदर टू के म्यूजिक के साथ वे न्याय तो करेंगे। यहाँ पर उड़ जा काले कौवा का नया वर्जन और गदर की आइकॉनिक ट्यून भी सुनने को मिलेगी। इसके बाद गदर एक प्रेम कथा का अनदर प्लस पॉइंट था फिल्म का एक्शन, जिसे legendary action director Tinu Verma ने डायरेक्ट किया था। इस बार गदर टू के एक्शन के लिए अनिल शर्मा ने नेक्स्ट लेवल की प्लानिंग करी है। फिल्म के अलग अलग एक्शन सीक्वेंसेस का डायरेक्शन अलग अलग चार से पांच एक्शन डायरेक्टर से कराया गया है। जी हाँ, इस फिल्म के एक्शन पर चार से पांच एक्शन डायरेक्टर्स ने काम किया है। यहाँ टीनू वर्मा के साथ साथ विक्की कौशल के पिता शाम कौशल और कमांडो फेम साउथ के top action director Ravi Varma ने भी एक्शन डायरेक्ट किया है। बाहर से भी टॉप एक्शन डायरेक्टर को ऑनबोर्ड लाया गया है और इसी से आप इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं कि अनिल शर्मा किसी भी चीज़ से कोई भी समझौता नहीं कर रहे। दोस्तों जितनी भी लीक्स निकल कर आई हैं उसमें गदर टू का एक्शन काफ़ी तगड़ा लग रहा है। यहाँ पर टीनू वर्मा ने रिसेंटली एक इंटरव्यू में ये भी दावा किया है कि उन्होंने शाही किला पर गदर टू का जो एक्शन सीक्वेंस शूट किया है, अगर उससे ऊपर कोई भी एक्शन डायरेक्टर निकल गया तो वे इंडस्ट्री छोड़ देंगे। वे गदर टू में दिए अपने एक्शन को लेकर काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट हैं। फिल्म में चार चार पाँच पाँच एक्शन डायरेक्टर हैं, इसलिए यकीन मानिए कि फिल्म का एक्शन बहुत ही ज़बरदस्त होगा। इसके बाद बात करते हैं फिल्म के सिनेमेटोग्राफी की। दोस्तों गदर टू की कहानी साल उन्नीस सौ साठ के आसपास की होने वाली है, इसलिए सिनेमेटोग्राफी का काम तो बढ़ ही जाता है। नजीब खान ने गदर वन में सिनेमेटोग्राफी करी थी और मानना पड़ेगा कि उन्होंने पार्टीशन के टाइम को बखूबी दिखाया था। आज भी अगर हम इस फिल्म को देखने बैठते हैं तो ये फिल्म कहीं से भी पुरानी नहीं लगती। ये फिल्म की सिनेमेटोग्राफी का ही कमाल है। नजीब खान एक टॉप और एक्सपीरियंस सिनेमेटोग्राफर हैं और उन्हें इंडिया, पाकिस्तान और पार्टीशन के समय की अच्छी समझ है, इसलिए अनिल शर्मा ने उन्हें यहाँ पर ऑनबोर्ड किया है और ये एक सही डिसीजन ही होने वाला है। दोस्तों फिल्म के एडिटर हैं अशफाक मकरानी। इनके ऊपर रिसर्च करने पर कोई भी लैंडमार्क फिल्म इनके हिस्से में नजर नहीं आती। अगर इन्हें खुद को प्रूव करना है तो गदर टू वही फिल्म है। फिल्म की एडिटिंग और स्क्रीन प्ले आज के हिसाब से ही होना चाहिए जो आज की ऑडियंस को टारगेट कर सके। तो फिलहाल आपको इतने डिटेल में गदर टू की मेकिंग पर किसी ने भी वीडियो नहीं बनाया होगा, इसलिए रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।